नमस्कार दोस्तों स्वागत अब सभी का आपके अपने यूटूब चनल सरकारी भरत में दोस्तों आज की इस वीडियो गेंदर हम बात करने वाले हैं यूटूब का पेमेंट आया मेरे पास और उस पेमेंट से मैंने अपने लिए एक नया फॉन खरीदा कौन सा फॉन खरीदा है, कितना पेमेंट आया था, कितने पेमेंट में मतलब मैंने ये बेस्ट क्वालिटी का फॉन खरीद लिया लगवक 30,000 रोपे के करीब का फॉन मैंने खरीद लिया 35,000 का फॉन तो कितने payment पे मैंने इसको खरीदा था कितना payment मेरा YouTube से आया उन सब भी बातों के बारे मैं इस वीडियो गंदर हम डिसकस करने वाले है दोस्तों अगर आप भी इसी चैनल पर नए है हमारा चैनल का नाम है सरकारी भरत YouTube चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ना बिल्कुल ना भूले चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें वीडियो को सेयर करें ज्यादा से ज्यादा इस्टूडेंट्स के पास सेयर करें ज्यादा से ज्यादा यूटूबर्स के पास सेयर करें और अपने सभी मित्रों के पास जो यूटूब पर आना चाते हैं, यूटूब पर अपना करियर बनाना चाते हैं, उन सभी के साथ आप इस वीडियो को सेयर कर सकते हैं, तो चलिए फेंट्स, मैं हूँ सुबम्दिछे स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूटूब चैन के उपर डिपेंड करता है, यह आपके वीडियो की क्वालिटी के उपर डिपेंड करता है, और यह आपकी एविलिटी, योग्यता पर निर्वर करता है, यह आपके एक्सपिरियंस पर निर्वर करता है, यह सभी के सभी चीज़ अगर आपके अंदर हैं, तो आप जितना च चैनल मॉनेटाइस नहीं होता है, सबसे पहली प्रोसेस होती है, इसके अंदर आपको चैनल बनाना होता है, चैनल क्रियेट होता है, चैनल क्रियेट होने के बाद, आप उस चैनल को एप्रूब कीजिए, अपने मोबाइल नमबर से, जैसे ही आपका Chrome Browser में जाके, एप्रूब हो जाता है, जैसे ही आपका एप्रूब होता है, आप Continuously धीरे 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 एक, दो, तीन या जितनी भी आप वीडियो डालना चाहते हैं, पर ड़े के साब से डालते रहे हैं, Continuously आप उनको डालते रहे हैं, उसके बाद इसमें एक प्रॉसेस होती है, यूटूब की प्रॉसेस है, यूटूब की जो गैडलाइन है, उसमें पता आया गया है, कि एक हजार सब्सक्राइबर्स, मिनिमम आपके 1000 सब्सक्राइबर्स, वन येर के अंदर होने चाहिए, और 4000 गंटे का आपका बॉस्टाइम कंप्लेट होना चाहिए, अगर आपका 4000 गंटे का बॉस्टाइम कंप्लेट हो जाता है, 1000 सब्सक्राइबर हो जाते हैं, तो आप अपने चैनल को, जो आपका चैनल है, उसको मॉनिटाइजेसन के लिए, आप फॉर्म बरेगे, जैसे ही मतलब मॉनिटाइजेसन के लिए, वहाँ पर आपको बटन मिलेगा, क्रॉम ब्राउजर के अंदर, जैसे ही आप अपने चैनल को उपन करेंगे, तो वहाँ से आप अपने चैनल को, मॉनिटाइज करवा लेंगे, तो एड्स आपके स्टार्ट हो जाएंगे, आपका जो मिनीमम कम से कम 100 डॉलर होंगे, तो आपके पेमेंट आपके बैंक में ट्रांसपर कर दिया जाएगा, जो आपका खातावाता सबको चोड़ दिया जाएगा, वहाँ पर, वो किसी और वीडियो के अंदर हम डिस्कस कर लेंगे, तो जैसे ही जो आपका पेमेंट है, वो बैंक के अकाउंट में पहुंच आता है, कम से कम 100 डॉलर होने चाहिए, चाहे एक महीने में हो, चाहे दो महीने में हो, चाहे तीन महीने में हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन अगर आपके 100 डॉलर जैसे ही हो जाते हैं तो महीने की 12 तेरे तारीक को ये Google AdSense में बहुंसते हैं Google AdSense से 22, 23 ये 24 तारीक के करीब लगभग हर मन्त के आपका पेमेंट आपके बैंक के खाते में आ जाता है तो ये complete process इस YouTube की रहती है जैसा कि मैंसे तो आप सभी को पता ही होगा लेकिन नहीं पता तो मैंने एक step 20 आपको बता दिया है ये इसकी process रहती है सबसे वड़ी process यह ही है कि आपको continuous रहना है continuous बने रहना है अब मैंने एक नया phone खरीदा उसके बारे में बता देता हूँ तो मैंने जो phone खरीदा है वो अपने two month की income से जो YouTube की मेरी income आई है दो महीने की income थी उससे मैंने इसको खरीदा है तो चलिए मैं सबसे पहले तो आपको phone देखा देता हूँ यह मेरा phone है आप लोग glass को देख सकते हैं यह थोड़ा सा ठीक तरीके से नहीं लगा है नया glass लगवाना पड़ेगा मुझे ये मेरा फ़ॉन है आप लोग देख सकते हैं मैं इसको उपर करके दिखा देता हूँ इसके मतलब इसके कवर को ठाके तो आप लोग यहां से देखेंगे तो ये फॉन है भ situação है भाई ये कितना मतलब अच्छा लग रहा है कि नहीं भाई यह बताईए यह phone अच्छा लग रहा है कि नहीं तो यह phone है और यह किस company का है आप लोग पहचान सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से यह दो महीने की मेरी income थी YouTube से उससे मेरा यह phone आ गया अच्छे से तो आप देख सकते हैं बहुत मतलब जो इसके अंदर brightness है वो तो बहुत ज् की दे रखिये brightness दो तो यह है OnePlus का और यह लगबग आता है 28-30 के करीब आता है तो आप लोग समझ सकते हैं मैं एक्च्छली मतलब बिलकुल डेटा वाइस तो नहीं बताऊंगा क्योंकि कुछ policies होती हैं उसके कारण लेकिन यह लगबग 28-30 के करीब पढ़ जाता है Amazon या कहीं से भी आप किसी भी साइट से लेते हैं तो यह भी मुझे ऐसे ही पढ़ गया तो यहां पर आप देख सकते हैं मतलब इसके अंदर जो फिनिसिंग है वो बहुत जाद आच्छी है किसी दिन मैं दिखाऊंगा इसका कैमरा यह जो मैंने लिया है इसका एक ही कारण था कैमरे की वज़ा से क्योंकि इसके कैमरे के जो कैमरा है पहुत जादा आच्छा है एक तरीके से आप इसको DSLR समझ लीजिए इतना बेस्ट कैमरा है वन प्लस का 12-256 में है मतलब 12GB RAM है 256GB इंटरनल है और 5G के लिए यह सपोर्टेबल एक तरीके से अगर आंगे जब 5G आएगा तो बहुत अच्छा फॉन है और YouTube की तरब से एक तरीके से मैं मान सकता हूँ तोफा है और YouTube का जब Silver Play वटन आएगा अपना तब बहुत अच्छा मतलब तोफा तो तब समझेंगे अपने अपको ठीक है तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ वाले हैं उनके साथ share कीजीगा ताकि आपको भी इसका benefit मिल सके और आपको मैं समय समय पर यहाँ पर मतलब यह है कि आपको point बताते चलूँगा कि आपको क्या करना है और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like किजीगा चैनल को subscribe करना तो यार बिलकुल मत भूलीगा चली मिलते नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू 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 पर वाचिंग इस वीडियो टेस्ट अफ लग फॉर न्यू यूटुबर्स